What is up, what is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है शिवम एंड आज के इस वीडियो में हम देखेंगे क्रिप्टो न्यूज़ पर। उसके अलावा जो हमने बीस हज़ार से दो लाख वाला चैलेंज किया था, जिसको बढ़ा के हमने तीस हज़ार से तीन लाख कर दिया था, उसका भी मैं आपको अपडेट दूंगा। अब मार्केट पहले क्विकली अगर हम देखें, पहले हम क्विकली मार्केट देखेंगे, मैं उसके पहले क्विक बात करना चाहता हूँ, उसके बाद हम जाएंगे किस चीज़ में, हम जाएंगे ऑफिशियली देखने की क्या उस पोर्टफोलियो का क्या चल रहा है और मार्केट में न्यूज़ क्या चल रहा है, क्योंकि दो खतरनाक न्यूज़ जो हैं वो निकल के आई हैं, जिसमें से एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। मैं आप लोगों के साथ करियर टिप्स वगैरह शेयर करता आ रहा हूँ, तो वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ गाइस। तो चलिए पहले हम चलते हैं स्क्रीन पे, मैं यहाँ पे मेरा स्क्रीन शेयर कर लेता हूँ। एंड गाइस अगर आप चाहते हैं दिन भर थोड़े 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 अपडेट, जैसा कि अभी हमने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स पे uh, दो डेवलपर्स और हमारे जहाँ मैं काम करता हूँ वहाँ हमारे कंपनी के फाउंडर अंशुल, उनके साथ भी एक लाइव स्ट्रीम किया था, क्वेश्चंस भी लिए थे, बट वो डेवलपर्स कैसे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स पे काम करते हैं वो सब चीज़ें भी हमने डिस्कस की थी। तो वो लाइव स्ट्रीम आपने मिस कर दिया होगा, अगर आप टेलीग्राम पे नहीं थे तो आपको पता नहीं होगा। अभी वो लाइव स्ट्रीम खत्म हुआ है तो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप टेलीग्राम जो अपना है at Shivam Chhuneja finance official Telegram है, यहीं ज्वाइन करें और ज्वाइन करने के बाद यूज़र नेम ज़रूर कंफर्म कर लें, एट Shivam Chhuneja, सी के बाद डबल एच है, फाइनेंस। चलिए गाइस बात करते हैं मार्केट की। मार्केट धड़ाधड़ ऊपर है अभी, सब चीज़ों में हमें जो बिटकॉइन के ऊपर जाने का जो इफेक्ट है, रून को छोड़ के, क्योंकि रून का हैक हुआ है I am guessing, रून को छोड़ के बाकी सब जो चीज़ें हैं काफ़ी ऊपर चल रही हैं। हाउएवर ये बुल मार्केट नहीं है, ठीक है। आप में से बाय the way आप में से काफ़ी सारे लोग पिछले कुछ दिनों में डरे हुए थे और उन्होंने अपने कॉइन्स फिर से बेच दिए लॉस में, जब मैं मना कर रहा था उसके बाद भी। लॉन्ग टर्म होल्ड करो यार, इतनी क्या जल्दी है, पहली बात। दूसरा, जो अभी हमें एक बड़ा पंप देखने को मिला है, वो पंप में एक दो चीज़ें हमें समझनी होती हैं कि जब हम ये कैंडल्स देखते हैं ना गाइस, तो ये जो पंप की अगर आप कैंडल देखो तो आप देखोगे ये सीधी वर्टिकल कैंडल्स जो बनती हैं, वर्टिकल कैंडल्स का यूजुअली जो क्या मतलब होता है उसका बहुत सिंपल सा फंडा होता है। वर्टिकल कैंडल्स बनती हैं या तो अगर कोई बड़ा बायर या बड़ा सेलर जो है वो एक्चुअल स्पॉट मार्केट में स्टेप कर गया, यूजुअली ये लोग ओटीसी करते हैं, ये लोग मार्केट में चीज़ें ऐसे धड़ाधड़ एक बार में बेचते नहीं हैं अगर उनको मार्केट मैनिपुलेट ना करनी हो। अगर करना चाहते हो तो वो लोग फिर मेन मार्केट में उतरते हैं। दूसरा ये कब दिखता है, जब या तो लॉन्ग्स लिक्विडेट हो जाएं, मतलब जिन्होंने स्टॉप लॉस लगाए हुए हैं लॉन्ग्स पे लगे हुए स्टॉप लॉस लिक्विडेट हो जाएं, या शॉर्ट्स पे लगे स्टॉप लॉस लिक्विडेट हो जाए, जिसको स्क्वीज भी कहते हैं। तो इनफैक्ट इन्होंने आर्टिकल वगैरह भी कर रखा है कॉइनडेस्क वगैरह वालों ने कि स्क्वीज होगा और हो गया। आ, तो वो क्यों होता है? नॉर्मली आपको जो ये स्टॉप लॉसेज हैं वो जो रेजिस्टेंस लेवल होता है उसके जस्ट ऊपर अगर शॉर्ट है, अगर लॉन्ग है तो उसके जस्ट नीचे हमें देखने को मिलते हैं। सो मैक्सिमम ट्रेडर्स वहाँ पे लगाते हैं। तो कभी कभी मार्केट मैनिपुलेटर्स क्या करते हैं, मार्केट मैनिपुलेटर थोड़ा सा डंप कर देते हैं उसको ताकि वो वाले शॉर्ट्स लिक्विडेट हो जाए बस, और प्राइस थोड़ा सा गिरे, वो खरीदें और वापस डंप कर जाए प्राइस। तो ऐसे ही शॉर्ट्स के साइड पे भी ये किया जाता है। तो यहाँ पे जो शॉर्ट्स लिक्विडेट हुए हैं तो रेजिस्टेंस लेवल के जस्ट ऊपर, तो जब रेजिस्टेंस के बहुत पास आ रहा हो ना और यार रेजिस्टेंस को मे बी मे बी चल रहा हो कि यार तो फोड़ेगा या नहीं फोड़ेगा, तो कभी-कभी ये जो शॉर्ट्स हैं वो लोग फिर लिक्विडेट कर देना भी पसंद करते हैं मैनिपुलेट करके। तो ये जो जितना मुझे लग रहा है ये अभी तो लिक्विडेशन ही है बेसिकली, तो अभी एक्चुअल जो बाइंग वॉल्यूम है वो शुरू नहीं हुआ है। इसका बहुत ही सिंपल सा फंडा है, आपने नोटिस किया होगा ऊपर काफ़ी एक बड़ा हमें पंप देखने को मिला, बट उसके बाद हमें उसका जो साढ़े थर्टी थ्री एंड हाफ की रेंज वाला जो या थर्टी थ्री एट के आसपास वाला जो एक रेजिस्टेंस का जोन था, वहाँ से एक अच्छा करारा हमें रेजिस्टेंस देखने को ऑलरेडी मिल गया है। तो दैट इज़ वन गाइस, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो मुझे आपको बतानी थी, तो थोड़ा ध्यान रखें। अभी भी मार्केट में उतना वॉल्यूम नहीं आया है, तो ये आपको इतना बड़ा पंप देख के लगे वॉल्यूम आ गया, नहीं नहीं नहीं, वॉल्यूम नहीं आया है। आप नोटिस करोगे तो आपको पता लग जाएगा, वॉल्यूम कम ही चल रहा है। इनफैक्ट जितना पहले चल रहा था अप्रॉक्सीमेटली उसी की रेंज में ही चल रहा है। आ, तो ये थोड़ा सा ध्यान दें, रिस्क है अभी भी मार्केट में। However with that being said, there are projects like Crypto Blades and ये सब आप लोग मुझे पूछ ही रहे हो काफ़ी बार। यस, सत्तर सेंट पे था, ऑलमोस्ट दो सौ डॉलर पे चला गया है पंद्रह बीस दिन में, क्रेजी। तो बट या एनीवेज, तो उसकी भी हम बाद में बात करेंगे। तो गाइस हम बात कर लेते हैं, uh, अगर हम uh, बात करें कि हुआ क्या क्या है, तो जो कैथी वुड हैं, मैंने आपको बताया था कि वो जो लाइव स्ट्रीम हुआ था उसके जस्ट पहले कैथी वुड ने एक्चुअली जीबीटीसी शेयर्स लिए, तो उन्होंने साढ़े चार लाख जीबीटीसी शेयर्स दो दिन में ही ले लिए थे। तो बहुत सारा जो जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो लोग अभी ये वाला भी डिप उन्होंने धड़ाधड़ खरीदा है डिप। तो इसमें एज इन्वेस्टमेंट्स वाले हैं जो उन्होंने भी जो है काफ़ी सारा यहाँ पे जीबीटीसी में इन्वेस्ट किया है। तो हमें काफ़ी सारा बाइंग प्रेशर जो है या रादर बाइंग का सपोर्ट जो है इंस्टीट्यूशन से इस टाइम पे देखने को मिल रहा है। सो मार्केट ओवरऑल चाहे टेढ़ी मेढ़ी चल रही हो, N F T and gaming space में अलग ही बुल मार्केट चल रहा है, नो प्रॉब्लम। एक एक दिन में दो दो परसेंट चीज़ें बढ़ रही हैं। पर if you look at other things, अगर हम अगर हम आ, वो स्पेस को छोड़ें और दूसरे स्पेसेस में जाएं एंड एंड देखें कि एक्चुअल मार्केट में क्या चल रहा है, तो थोड़ा सा डामाडोल टाइप का मार्केट है, तो थोड़ा सा ध्यान रखना। पर इंस्टीट्यूशंस अभी भी सपोर्ट में, इंस्टीट्यूशंस अभी भी डिप खरीद रहे हैं गाइस। तो अभी अगली न्यूज़, एक ही एक और न्यूज़ है खतरनाक, वो लेते हैं और फटाफट फिर हम बात करते हैं हमारे वो पोर्टफोलियो के बारे में। अमेजॉन का ऐसा नोटिस आया है कि वो लोग स्ट्रैटेजी और रोड मैप देख रहे हैं ब्लॉकचेन बेस्ड पेमेंट प्रोडक्ट्स में। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि उन्होंने एक जॉब पोजीशन डाली है, तो उन्होंने फिर जो डिजिटल करेंसी का पोजीशन है उस पर अगर आप उनका वो सुनो कि जो स्टेटमेंट उन्होंने दिया है, उन्होंने क्या दिया है कि we are inspired by innovation happening in the crypto currency space and are exploring what this could look like on Amazon. Uh, We believe the future will be built on uh, new technologies and enable mod- that enable modern, fast and inexpensive payments, and hope to bring that future to Amazon customers as soon as uh, possible. तो अभी आप ये सोचो कि अगर Amazon वाले पेमेंट सिस्टम स्टार्ट कर दें क्रिप्टो बेस्ड, तो क्या धमाक, मतलब क्या धमाका होगा। Amazon के कस्टमर्स की गिनती भी जानते हो आप कितनी होगी, मतलब करोड़ों डेली के कस्टमर हैं। हमें बहुत ही एक खतरनाक, अगर बाई चांस इन्होंने कुछ शुरू कर दिया, कल अमेजॉन अपना ही कॉइन निकाले और इन्हीं के कॉइन से कुछ खरीदना हो तो भी, पर मतलब रिडिकुलस हो सकता है ये, रिडिकुलस।
जो हमें एक्सपेंशन है क्रिप्टो में देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट गाइज लास्टली इस वीडियो के लास्ट में हम बात कर लेते हैं हमारा वो जो तीस हज़ार वाला पोर्टफोलियो वो कहाँ है। बट मैं आपको सिर्फ हवा मार के तीस वाला यहाँ पहुँच गया ये बोल के कुछ नहीं होगा, मैं आपको पूरा पोर्टफोलियो दिखाता हूँ पिछले सात दिन में हम कहाँ से कहाँ थे। तो ये जो आपको यहाँ पे थोड़ा सा एक बड़ा डिप दिख, बड़ा राइज दिख रहा है, डिप नहीं, ये था जब हमने उसको बीस से तीस में कन्वर्ट किया। तब हम चल रहे थे इक्कीस हज़ार सात सौ पे और हम डाउन चल रहे थे। तो यहाँ पे फिर मैंने जो दस हज़ार रुपये और यहाँ पे डाले, यहाँ से हम वापस गए कुछ छब्बीस हज़ार पे हम वापस चले गए थे, तीस से छब्बीस, तो चार हज़ार माइनस में थे। आज हम ऑलरेडी चार हज़ार पाँच हज़ार प्लस में चल रहे हैं। एंड uh, जहाँ तक प्रोजेक्ट्स की बात की जाए, कुछ भी चेंज नहीं किया है, किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाई गई है और अभी लगाई भी नहीं जाएगी। मैं आप लोगों को ऐसा रेगुलर अपडेट ज़रूर दे दूंगा, बट मैं आपको ये बता दूं मैं इसमें कुछ ट्रेड नहीं कर रहा हूँ अब। I am not selling anything, क्योंकि मैं अभी सब लॉन्ग पोजीशंस में हूँ, मैं अच्छे प्राइस में हूँ। आज लॉन्ग नहीं किए हैं मैंने, बहुत पहले से कर रखे हैं, राइट। तो मैं अच्छे प्राइस में एंट्री ले चुका हूँ, तो अब मस्ती क्यों करनी है। तो इनमें से किसी भी चीज़ को मैं हाथ नहीं लगा रहा हूँ अभी, धड़ा धड़ा भी ये पड़े रहेंगे यहाँ पे और हम देखते हैं कैसा ग्रो होता है। अब हॉडल पावर आएगा, डॉलर कॉस्ट एवरेज हमने कर लिया, now we will see see the HODL power. तो मैं आप लोगों को बस एक बता देता हूँ कहाँ कहाँ पहुँचे हैं। हारमोनी में हम एक हज़ार एक सौ रुपये, one thousand one hundred rupees we are up. Decentraland में thirteen percent, two hundred fifty rupees we are up. Cardano में we are down minus two hundred and eighty one rupees. Cardano का मेरा बाइंग प्राइस थोड़ा हाई था, I I understand that. Polkadot में हम लोग अप हैं ten point seven percent, three hundred seventy six rupees. Theta में अप है थ्री हंड्रेड थर्टी रुपीज़। चिलीज में अप है three hundred sixty five rupees. Uniswap में अप है one thousand two hundred rupees. Pancake swap में अप है three hundred and eighty two rupees plus जो पैनकेक स्वैप स्टेक हो रहा है दैट. पॉलीगॉन मैटिक में अप है फोर्टी वन रुपीज़। पॉलीगॉन मैटिक की एंट्री मुझे मेरी बहुत पसंद आई है, by the way I like this entry. मेरे हिसाब से एंट्री ठीक थी, बट उसके बाद हमने डॉलर कॉस्ट एवरेज करके यहाँ पे मैटिक कर दिया। तो मैटिक अभी सबसे बड़ा पोजीशन है which I don't like to be honest, पर बिकॉज ये पोर्टफोलियो एक एग्जाम्पल आपके लिए पोर्टफोलियो है सिर्फ आपको बताने के लिए कि तीस हज़ार रुपये से क्या किया जा सकता है। uh, पर ये पोर्टफोलियो डेंजरस पोर्टफोलियो है क्योंकि इसमें ना बिटकॉइन है ना इथीरियम है, तो बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकता है ये। एक दिन जैसा आप नोटिस कर रहे हो कि एक दिन चार हज़ार डाउन, अगले दिन चार हज़ार अप, तो ये ऐसा हो सकता है कि एक दिन दस हज़ार डाउन हो जाए, पंद्रह हज़ार भी डाउन हो जाए। अगर यहाँ से हमें एक और बड़ा सेल ऑफ बिटकॉइन में फॉर एग्जांपल देखने को मिला तो यहाँ से हम तीस हज़ार का डायरेक्ट पंद्रह हज़ार भी जा सकता है। तो ये पोर्टफोलियो बहुत ज़्यादा रिस्की है क्योंकि इसमें बिटकॉइन और इथीरियम नहीं है, जो प्राइस जो पोर्टफोलियो को यूजुअली एंकर करते हैं, जो थोड़े स्टेबल हो जाते हैं कंपेयर टू बाकी के छोटे alt coins. However with that being said, still I think overall जो प्रोजेक्ट्स हैं इस पोर्टफोलियो में वो स्ट्रॉन्ग ही हैं बट रिस्की हैं बहुत, तो थोड़ा ध्यान दें, कॉपी पेस्ट मत करें, अपना रिसर्च करो। आप में से बहुत सारे लोग मुझे पूछते हो अपडेट बताओ, आपने कोई ट्रेड लिया है नहीं लिया, हमें भी करना है। गलत तरीका है, मैं बता रहा हूँ, गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, अगर आप ऐसा करोगे तो आप पैसा लूज़ करोगे। एनीवेज दिस इज़ आज का अपडेट गाइस, आई होप आपको ये अपडेट अच्छा लगा हो। सैटरडे है, इसके अलावा आपको क्या देखने को मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। फाइनेंशियल फंडा चैनल अगर आपने गाइस चेकआउट नहीं किया है तो अपना फाइनेंशियल फंडा आप ज़रूर चेकआउट कर लें चैनल, अब मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
वहाँ पे अभी बिकॉज वीकेंड है तो वहाँ पे इस वीकेंड हम म्यूचुअल फंड्स की बात करने वाले हैं। ये फाइनेंशियल फंडा चैनल है, अपना ही चैनल है, हम लोग तीन हज़ार सब्सक्राइबर क्रॉस कर गए हैं बाय द वे. एंड इस चैनल पे हम क्या करने वाले हैं, इस चैनल पे बिकॉज वीकेंड है, वीकेंड पे हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड किसी चीज़ की। तो हम पूरे हफ्ते में पैसा बनाने बचाने की बात करते हैं और वीकेंड में हम बात करते हैं बढ़ाने के बारे में। तो बढ़ाने में यूजुअली मैं या तो स्टॉक का आपको एनालिसिस कर देता हूँ या आपके लिए कुछ ऐसा बना देता हूँ। अदानी का किया है, आईटीसी का किया है। अभी हम बात करेंगे तीन अच्छे म्यूचुअल फंड हाउसेस की और अच्छे म्यूचुअल फंड्स की जिन्होंने पास्ट में अच्छा रिटर्न दिया है, और बात करेंगे कि म्यूचुअल फंड सिलेक्ट करते हुए आप कैसे म्यूचुअल फंड सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये वीकेंड आपको उस चीज़ पे वीडियो देखने को मिल सकता है। आधा वीडियो डन है मेरी तरफ से आज रात को, अगर आधा मैं आज कंप्लीट कर पाया तो आज, नहीं तो आपको कल ये वाला वीडियो गाइस मिल जाएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर फाइनेंशियल फंडा चैनल भी आप चेकआउट कर सकते हैं गाइस। बाकी तो बस यही है, लाइक बटन पर मुक्का लगा दो और सब्सक्राइब कर दो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया गाइस। मैं आप लोगों को मिलूंगा अगले वीडियो में। This is Shivam signing off, तब तक के लिए गाइस चाओ।